नमस्कार दोस्तों, Technology Resort में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arup, आपका दोस्त, लेके हाजिर हूं आपके पास फिर से एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों Barcode के बारे में तो आप सभी को पता ही है, हर जगह पे आपको Barcode देखने को मिल जाता है। चाहे आप कोई रेल का टिकट कटाएं, कोई बस का टिकट कटाएं, या फिर आपके घर पे कोई शैम्पू का बॉटल आप मार्केट से खरीद के लेके आएं, हर जगह पे आपको Barcode दिखता है। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी भी ये सोचा है कि Barcode का क्या यूज़ है? जितने भी प्रोडक्ट्स हम लोग मार्केट से खरीदते हैं, हर प्रोडक्ट पे Barcode लगा हुआ होता है, इसका क्या मतलब है? या फिर जब भी एक barcode scanner किसी बारकोड को स्कैन करता है तो वो किस तरह से ये पता लगा लेता है कि कौन से बार कौन से नंबर को represent कर रहा है। तो अगर आपको इन सारे चीजों के बारे में जानना है, Barcode के बारे में पूरी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आज के इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर रिजॉर्ट को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि Technology Resort में आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों अगर Barcode की टाइप की बात करें तो बहुत टाइप की Barcode होती है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं एक जनरल Barcode यानी जितने भी प्रोडक्ट्स हम लोग मार्केट से खरीदते हैं उस प्रोडक्ट पे जो Barcode लगा हुआ होता है उस Barcode के बारे में इस वीडियो में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे अगर QR code की बात करें तो वो भी एक तरह की Barcode है, लेकिन उसके बारे में हम किसी और दिन किसी और वीडियो में जानेंगे। आज एक नॉर्मल जनरल Barcode जो प्रोडक्ट्स में लगा हुआ होता है उनके बारे में जानेंगे। यहाँ पे दोस्तों Barcode का यूज होता है बेसिकली इन्वेंट्री मैनेजमेंट का। अगर हम किसी प्रोडक्ट में Barcode लगाते हैं तो हम उस प्रोडक्ट के प्राइस, क्वांटिटी, कितने हमारे स्टॉक में अवेलेबल है, ग्लोबली वो कितने सेल हो रहे हैं, वो जो प्रोडक्ट है उसका क्या सीरियल नंबर है, वो जो प्रोडक्ट है वो किस कंपनी का है या फिर वो कंपनी किस देश का है। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो Barcode की मदद से हम बहुत ही अच्छे से ट्रैक कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों यहाँ पे Barcode की एनकोडिंग की बात करें, यानी Barcode किस तरह से बनता है, तो Barcode एक 95 lines का कोड होता है जिसमें शुरू के 3 लाइन, लास्ट का 3 लाइन और मिडिल का 5 लाइन किसी भी Barcode को starting point, end point और middle point में डिवाइड करता है। अब अगर शुरू के 3 लाइन यानी starting point और एंड पॉइंट को अगर हटा दें तो middle point के लेफ्ट साइड में आपको मिलती है 42 लाइंस और राइट साइड में मिलती है 42 लाइंस। यही 42 लाइंस फिर से ग्रुप होता है 7 लाइनों के ग्रुप में और ये 7 लाइनों के ग्रुप represent करता है किसी भी एक नंबर को। अब अगर दोस्तों जीरो की बात करें तो जीरो कुछ इस तरह से represent होता है लेफ्ट और राइट में। लेफ्ट में शुरू के 3 लाइन व्हाइट होता है, उसके बाद 2 लाइन ब्लैक, फिर व्हाइट, फिर ब्लैक। और अगर राइट साइड को देखें तो शुरू के 3 लाइन ब्लैक, फिर डबल व्हाइट और फिर ब्लैक व्हाइट। इसी तरह से 1 2 Three, four, five, six, seven, eight, nine. अब दोस्तों यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है कि जितने भी ब्लैक लाइंस हैं लेफ्ट साइड में वो एक ऑड नंबर पे है और जितने भी ब्लैक लाइंस हैं राइट साइड में वो एक इवन नंबर पे है, जिससे जब एक Barcode scanner किसी बारकोड को स्कैन करता है तो लाल लाइट यानी रेड लाइट जब बारकोड पे पड़ता है तो व्हाइट लाइंस रिफ्लेक्ट करता है उसी लाइट को scanner के पास वापस, लेकिन जो ब्लैक लाइंस होती है वो ब्लैक लाइंस उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसके बाद बारकोड को ये पता चल जाता है कि यहाँ पे कितने ब्लैक लाइंस है और कितने व्हाइट लाइंस है। और अगर इवन लाइट्स रिफ्लेक्ट होती है तो बारकोड को ये पता चलता है कि ये जो नंबर है ये लेफ्ट साइड की है, और अगर ऑड लाइंस रिफ्लेक्ट होती है तो बारकोड को उससे ये पता चल जाता है कि ये नंबर राइट साइड की है। तो इसी तरह से बारकोड पूरे बारकोड को स्कैन कर लेता है और उसके बाद जितने भी नंबर्स होती है उस नंबर को अकॉर्डिंगली अरेंज कर लेता है और उसके बाद हमें मिल जाता है कंप्लीट बारकोड का नंबर। अब दोस्तों यहाँ पे अगर बारकोड को ध्यान से देखें तो शुरू के तीन डिजिट उस कंट्री का कोड होता है जिस कंट्री का वो कंपनी है, और उसके बाद के चार डिजिट होता है उस कंपनी का कोड जिस कंपनी का वो प्रोडक्ट है, और उसके बाद का छह डिजिट होता है उस प्रोडक्ट के सीरियल नंबर। यहाँ पे दोस्तों एक सवाल मन में आता होगा कि बारकोड को अलॉट कौन करता है, तो यहाँ पे दोस्तों बारकोड को अलॉट करता है जी एस वन नाम का एक कंपनी, जिसने बहुत सारे बारकोड का सेट ऑफ स्टैंडर्ड बना दिया है और हर कंट्री को एक सीरीज ऑफ बारकोड अलॉट कर दिया है। अब यहाँ पे अगर मैक्सिको की बात करें तो मैक्सिको को 750 अलॉट किया गया है। स्पेन की बात करें तो 840 से 849 तक स्पेन को अलॉट किया गया है। कंबोडिया की बात करें तो 884 और इंडिया को 890। इसीलिए दोस्तों जितने भी प्रोडक्ट्स हम लोग घर पे खरीद के लेके आते हैं मार्केट से, उन सारे प्रोडक्ट को बारकोड को ध्यान दें तो शुरू के तीन डिजिट जो कंट्री को डिनोट करता है वो 890 से स्टार्ट होता है। यानी जितने भी प्रोडक्ट्स इंडिया में बने हुए हैं वो सारे प्रोडक्ट के बारकोड का शुरू का तीन डिजिट 890 होता है। अगर कोई प्रोडक्ट किसी दूसरे कंट्री का है तो उस कंट्री को जो सीरीज अलॉट किया गया है उस सीरीज से वो बारकोड स्टार्ट होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको समझ में आ गया कि बारकोड एग्जैक्टली क्या होता है, बारकोड का क्या यूज है, या फिर बारकोड scanner कैसे स्कैन करता है बारकोड को, जिससे वो पता लगा लेता है कि कौन सा लाइन कौन से नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई। अगर ये पसंद आई तो इसे लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आपका अपना यूट्यूब चैनल technology resort.